यूपी के बारा बंकी में क्रिकेट मैच में नूबॉल को लेकर दो टीमों में जम कर विवाद हो गया हार जीत के लिए क्रिकेट ग्राउंड जंग का मैदान बन गया यही नहीं विवाद इतना बढ़ा कि एक टीम ने दूसरे टीम के खिलाडियों के कान का डाले गायल खिलाडियों को इस्थानी अस्पताल में भरती कराया गया यही नहीं इस मारपीट के दोरान दो लोग गायल हुए हैं जिन्हें जिला अस्पताल रिफर किया गया है दरसल यह मामला थाना बादो सराई के हाता पुर्वा गाउं का है हाता पुर्वा गाओं में दो टीमें क्रिकिट मैच खेल रही थी तभी एक गेंद को नो बॉल करार देने पर आपस में खिलाडियों की जड़प हो गई देखते ही देखते क्रिकिट का मैदान जंग का मैदान बन गया इस घटना का वीडियो भी सामने आया है जिसमें क्रिकिट के बैट से खिलाडी आपस में एक दूसरे को पीट रहे हैं दोनों टीमों में विवाद इतना बढ़ा की चाकू बाजी तक शुरू हो गई वहीं इस बीच एक खिलाडी ने दूसरे खिलाडी का कान काट डला घाइल खिलाडी ने बताया कि नो बाज को लेकर विवाद हुआ था इन लोगों ने मुझे मारा और कान पर चाकू मार दिया जिससे मेरा कान कट गया अ कि अ मैच फिन ले गई थे वहां पर जो है बनलेबाज ने मैं घाली दी अऔर गाली दी उसने तो अमारे त्रफ के बोले गाली को दे रहा हो इन्हों का गाली को न दे यह मत्यूंत जो नो दे रहें तो इसे व्याद में जखडा एंधिन दे तो एससे बाज भी आज़ा हाला कि मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और आरोपियों के तलाश शुरू कर दी है इस घटना को लेकर रामनगर के सीओ दिनेश दुबे का कहना है कि क्रिकट मैच के दोरान आपस में मार पीट हो गई जिसमें राजिंदर नाम के लड़के के कान में चोट लगी और उसका कान फट गया इस मामले में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और जल्द ही आरोपियों की गिरफतारी कर ली जाएगी यह कल जो है यह दुदरोली भावानीपुर में चोड़ा था तो वहां पे बच्चों बच्चों में आपतु बाज़ाद हो गया मार प्रही हो गई यह समन्द में एक राजिंदर लड़का है उसके कान मुचूट लगी और उसका कान फट गया दूसरे पक्ष का भी एक चू और इसमें विविष्णा की जा रही है प्रहाद दिन इच्चा बदूसरा को देशित कर दिया गया है कि सीग्रे जो भी मार्पिट करने वाले हैं उनकी करतारी करें और सक्त कारवाई करें इससे बच्च में तरह की बापना हो क्योंकि दो आओं का मेटर है महानी पुर के प बारा बंगी से सेद रहान मुस्तफा की रिपोर्ट युपीता